स्मार्ट बनने आए हो ना the ranveer show clips hindi पर, इंडिया का सबसे स्मार्ट Podcast का सबसे बेहतरीन clips channel. Like button hit कीजिए, सब्सक्राइब बटन हिट कीजिए, बेल आइकॉन क्लिक कीजिए। सर, तो मैं ये पूछना चाहूँगा आपसे कि ये जो religion based divide and rule policy थी, ये इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल में पहले अप्लाई नहीं हुई करी जाती थी, ये बाद में अप्लाई करते गए ब्रिटिशर्स, क्योंकि हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत सारे अ, मुस्लिम भाई भी थे हमारे, जैसे अ, खान अब्दुल गफर खान, फिर अ, और, और कौन थे?
I can think of Khan Abdul Ghaffar Khan, very prominent, very very patriotic Indian, बहुत पेट्रियोटिक आदमी थे।
जी। हम्म, और मतलब अगर आप 1857 के रिवोल्ट को भी स्टडी करें तो अ, हिंदू, हिंदू हम्म, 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 और, और हमारे हिस्ट्री बुक्स में आज हमें क्या सिखाया जाता है?
हिंदू मुस्लिम साथ में ही एसेंशियली लड़े थे इन अ सेंस। या आज हमें स्ट्रगल <laughs> हिस्ट्री बुक्स में बोलते हैं कि नॉन वायलेंस से हमें पीस मिला।
हम्म,
एक्चुअली क्या हुआ था कि जब भारत में कुछ बचा ही नहीं था और वहाँ ये सेकंड वर्ल्ड वॉर में ब्रिटेन टूट चुका था, तब वो चले गए।
हम्म,
फिर भी वो तोड़ के चले गए क्योंकि उनके और जियोपॉलिटिकल इंटरेस्ट अभी भी थे इस रीजन में।
हम्म।
So they do not want a strong India. ये बाद की बात है,
आई थिंक एक और चीज़ कहनी चाहिए सर Podcast पे कि जो जिन चीज़ों को हम हिस्ट्री के बुक्स में पढ़ते हैं, एसएससी में, आईसीएसई में, सीबीएसई में, आपको ये जानना चाहिए कि शायद वो 100% ट्रूथ नहीं है।
शायद सच नहीं है, डेफिनेटली शायद, डेफिनेटली मे बी।
हम्म, ओके, अभी कहिए सर।
फिर क्या होता है कि uh, दो इंपॉर्टेंट व्यक्तियों का जन्म होता है in the second half of the nineteen century, दोनों गुजराती। I think सब गेस कर सकते हैं कौन है। एक तो मोहनदास गांधी, मोहनदास गांधी जी और दूसरे muhammad ali jinnah जी। इन दोनों का जन्म होता है और ये दोनों इंग्लैंड जाते हैं पढ़ाई करने के लिए, दोनों लॉयर्स बनते हैं। फिर दोनों के पाथ डाइवर्ज होते हैं। मिस्टर जिन्ना एक बहुत ही नेशनलिस्टिक इंडिविजुअल थे, इंडियन नेशनलिस्ट, और एक सेक्युलर व्यक्ति थे। आ, ये एंग्लोफाइल ज़रूर थे, he loved England, English culture, all that. उनकी प्रथम भाषा इंग्लिश ही थी, गुजराती नहीं थी या कुछ और नहीं थी, राइट। लेकिन he was an Indian nationalist, वो फ्रीडम चाहते थे भारत के लिए और वो सेक्युलरिज्म के प्रोपोनेंट थे। वो हिंदू मुस्लिम यूनिटी के बहुत बड़े स्ट्रॉन्ग प्रोपोनेंट थे मिस्टर जिन्ना। मिस्टर गांधी का पाथ अलग है। मिस्टर गांधी अपना लॉ का स्टडी करने के बाद फिर भारत आते हैं, भारत से साउथ अफ्रीका जाते हैं और साउथ अफ्रीका में 25 वर्ष अप्रॉक्सीमेटली आई थिंक वहाँ रहते हैं और कुछ तो करते हैं वहाँ पे, पता नहीं क्या करते हैं। आई थिंक लॉ प्रैक्टिस करते थे ऑफिशियली, लेकिन उनका बहुत बड़ा फार्म था, टॉलस्टॉय फार्म और पता नहीं क्या क्या फार्म था, और ये एक्टिविस्ट बन गए for the rights of the Indian people in South Africa, right.
हम्म, hmm,
और उन्होंने बहुत सारे राइटिंग्स लिखे वहाँ पे, जर्नल Journal articles, magazine articles, letters and op-eds and what not. तो उनका बहुत कोपियस लिटरेचर उस समय का अभी भी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, बहुत पढ़ने को अवेलेबल है, राइट। तो उनके उस समय के एटीट्यूड्स, एटीट्यूड्स क्या थे हमें दिखते हैं। He was very much pro empire. South Africa में एक बोर वॉर हुआ था, जो डच कॉलोनियल सेटलर्स और ब्रिटिश के बीच में वॉर हुआ था, जिसमें मोहनदास गांधी, मिस्टर गांधी, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। उनको मिलिट्री रैंक मिला था सार्जेंट मेजर का, and he participated in the Boer War. उन्होंने बेग किया ब्रिटिश को, उनका ऑफिशियल राइटिंग है I am begging, ऐसा मे बी उस, उस समय ऐसा लिखते थे इन ऑफिशियल करस्पॉन्डेंस। तो उन्होंने कहा कि I am begging please allow us to fight on behalf of the empire, हम फाइट करना चाहेंगे, we would like to take up arms. लेकिन ये उनका रिक्वेस्ट जो था उसको एक्सेप्ट नहीं किया। तो फिर उनको रोल दिया गया कि you drive ambulances, आप एम्बुलेंसेज ड्राइव कीजिए and ferry the soldiers to who are wounded from the battlefield to the hospitals, right. तो मिस्टर गांधी ने ये रोल किया और उनको ऑफिशियल मिलिट्री टाइटल, टाइटल मिला सार्जेंट मेजर मोहनदास गांधी। तो उन्होंने बहुत सर्व किया ब्रिटिश एम्पायर को, और उन्होंने लिखा है ऑफिशियली कि I believe that the white race, the European race should be the predominant, predominating race and so on so forth, बहुत कुछ। तो 25 वर्ष, you can find it online in his own writing, very surprising but it's true.
ये ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स है sir? Okay, Okay,
है? तो पच्चीस वर्ष उन्होंने वहां पर स्ट्रगल किया। किस प्रकार का स्ट्रगल था we have to examine further. लेकिन 25 वर्ष के बाद क्या होता है कि अचानक से ही कम्स बैक टू इंडिया, और भारत में आते ही सरप्राइजिंगली मिस्टर गांधी एक सुपरस्टार बन जाते हैं। सारे के सारे पॉलिटिकल द्वार उनके लिए खुल जाते हैं, and he becomes essentially the number one in the in the Congress party overnight. जैसे कि पैराशूट लेकर आ गए और अचानक से राजा बन गए। तो ये स्टेटस अचानक से इंजीनियर हो गया मिस्टर गांधी का। और उस समय मिस्टर जिन्ना congress party के एक, एक सीनियर लीडर थे और उन्होंने बहुत काम किया था congress party के लिए और फ्रीडम स्ट्रगल के लिए, और अचानक से वो साइड साइडलाइन हो गए। मिस्टर जिन्ना गॉट साइडलाइंड, और उसकी वजह से वो बहुत दुखी हुए मिस्टर जिन्ना। आ, उस समय मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन हुआ था in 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 that time period, जिसको उन्होंने ओपोज किया। Mister Jinnah oppose the formation of the Muslim League.
क्योंकि वो खुद सेक्युलर थे।
वो खुद सेक्युलर थे। Can you believe it? He oppose the formation of the Muslim League which he would later become a member of. तो ये मिस्टर जिन्ना का था। फिर गांधी जी आ गए भारत में और मिस्टर जिन्ना साइडलाइन हो गए। फिर वो 10 वर्ष तक मिस्टर जिन्ना यूके चले गए, England, and he was out of politics. बहुत डिप्रेस थे वो, दुखी थे, और मिस्टर गांधी बिल्कुल फ्रीडम स्ट्रगल के फोर फ्रंट पर आ गए। खिलाफत मूवमेंट को उन्होंने सपोर्ट किया, the caliphate movement to to keep the caliphate continuing in Turkey.
Hmm.
Turkey में क्या हो रहा था कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद पूरा कंट्री को वेस्टर्न पावर्स ने कब्जा कर लिया था, उसको एसेंशियली डिवाइड एंड फ्रेगमेंट कर दिया। फिर जो टर्की का जो महान जनरल था मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क, उसने टर्किश इंडिपेंडेंस वॉर शुरू किया और उसने जो कैलिफेट का जो इंस्टीट्यूशन था, खलीफ, खलीफा, खिलाफा, whatever it's called in Arabic, जो भी टर्म है, उसको ही अनाउंस के वो अबोलिश करना चाहता है उसको। जो तुर्क, तुर्क, टर्किश जो सुल्तान होता है वो कलीफ भी होता है और होता था उस समय।
जी।
So the last caliph was Abdul Hamid. तो इवेंचुअली मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने उसको हटा दिया और जो कैलिफेट का जो इंस्टीट्यूशन है उसको अबोलिश कर दिया।
क्या होता है कैलिफेट?
द कैलिफ, कैलिफेट जो है उसका जो टाइटुलर हेड है वो कलीफ है, and the caliph is the supreme ruler of all the Muslims across the world, right.
Okay,
तो जो ऑटोमन एम्परर जो होता था वो सिक्सटीन सेंचुरी ऑनवर्ड से कलीफ होता था सभी मुस्लिम लोगों का। तो मुस्तफ़ा कमाल कमाल अतातुर्क ने इस इंस्टीट्यूशन को अबॉलिश कर दिया। तो इसके विरोध में भारत में जो कुछ लोग थे, मुस्लिम लोग, उन्होंने एक एजिटेशन शुरू किया। ये एक ऑब्सक्योर एजिटेशन था, लेकिन for some reason mister Gandhi इसको सपोर्ट किया। तो फिर ये नेशन वाइड मूवमेंट हो गया और इस चीज़ को बहुत बड़ा प्रोत्साहन मिला and and it became a whole separate political movement. तो ये खिलाफत मूवमेंट था, खिलाफत मूवमेंट। अब हम खिलाफ ऐसा बोलेंगे हिंदी में, उर्दू में, तो it looks like विरोध, राइट? हम इसके खिलाफ हैं, हम इसके विरोध में हैं। तो सब लोग को ऐसा लगता था कि ये ब्रिटिश के विरोध में हम कुछ मूवमेंट कर रहे हैं, इसको खिलाफत मूवमेंट कह रहे हैं।
एक मिनट सर, मैं पहले ये जानना चाहूँगा कि दोनों गांधी जी के और जिन्ना जी के इंटेंशंस और मोटिवेशंस क्या थे as men according to you. जितनी भी हिस्ट्री आपने पढ़ी है, जितनी भी किताबें आपने पढ़ी है, इन दोनों के इंटेंशंस और मोटिवेशंस क्या थे?
हम्म, ये बड़ा डेंजरस प्रश्न पूछा है आपने मुझे। <laughs> अगर आप जिन्ना के दो स्वरूप हैं मिस्टर जिन्ना के, एक है यंग जिन्ना, एक है लेटर जिन्ना।
<laughs>
अगर यंग जिन्ना लेटर जिन्ना से मिलते तो बड़े दुखी होते। Young Jinnah would be very disappointed with later Jinnah, older Jinnah, क्योंकि जो ओल्डर जिन्ना थे उन्होंने अपने प्रिंसिपल्स को बैकस्टैब कर दिया। जो ओरिजिनल उनका जो प्रिंसिपल था वो था Hindu Muslim unity and unified India, and he worked for that for decades, for for many, बहुत वर्षों तक उन्होंने इसके लिए काम किया था, as a barrister, as a lawyer, as a Congress party member, as a freedom fighter. लेकिन गांधी जी के इमरजेंस के बाद वो मार्जिनलाइज हो गए और फिर उन्होंने पूरा अपना पॉलिटिकल यूटर्न किया and he became a separatist. तो जिन्ना के ओरिजिनल इंटेंशंस अच्छे थे, लेकिन फिर वो उनका जो ये सब हाल हुआ तो he became an opportunist and he became an anti national essentially. अपने ही देश के विरुद्ध खिलाफ वो खड़ा हो गया, भारतवर्ष के खिलाफ।
यानी कि इंडिया नहीं, भारतवर्ष। हम्म।
मिस्टर गांधी बहुत ही कॉम्प्लेक्स पर्सनालिटी है।
He was born into prosperity. उनके जो पिताजी थे वो दीवान थे एक जामनगर स्टेट के शायद, ये not sure, I think one of those princely states in Saurashtra, western western India, western Gujarat. तो उनके पिताजी बड़े पावरफुल थे और बड़े वेल्दी थे। That is that is some background about him. फिर वो इंग्लैंड चले गए और फिर वो साउथ अफ्रीका गए। एंड एसेंशियली उन्होंने 25 वर्ष साउथ अफ्रीका में डेमोन्स्ट्रेट किया कि I am worthy and capable of serving the British Empire. मैं अनफॉर्चुनेटली ये कह रहा हूँ कि he was a British agent. ये बहुत कंट्रोवर्शियल है, बहुत लोग इससे दुखी होंगे, but that is my assessment of Mister Gandhi.
हम्म। मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे स्कूल के हिस्ट्री बुक्स की वजह से हमें गांधी जी के बारे में और जिन्ना जी के बारे में पता चलता है, दोनों इंडिया और पाकिस्तान में। इंडियन हिस्ट्री बुक्स में जिन्ना साहब के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं लिखा गया है, बहुत कम लिखा गया है।
नहीं, बहुत कम।
एंड I am sure कि पाकिस्तान के हिस्ट्री बुक्स में गांधी जी के बारे में इतना कुछ नहीं लिखा गया है, क्योंकि हिस्ट्री
एक्चुअली एक्चुअली मैंने देखा है कि अगर आप आ, पाकिस्तानी हिस्टोरियंस को देखेंगे या पॉलिटिशियंस को देखेंगे, they don't hate Mister Gandhi.
हम्म
ये बड़ी अजीब चीज़ है कि जिन्ना और गांधी अलग अलग कैंप्स में थे, बट द पाकिस्तानीज ओवरऑल ये गांधी जी से घृणा नहीं करते हैं। ये बड़ी अजीब चीज़ देखी है मैंने।
हम्म
इसकी इसका कारण क्या हो सकता है, I wonder.
ये भी कोई अजीब चाल हो सकता है।
आप देख लीजिए कभी भी किसी पैनल डिस्कशन में अगर कोई पाकिस्तानी पैनलिस्ट है, वो कभी बुरा नहीं बोलेंगे मिस्टर गांधी के बारे में।
हम्म एक साइड नोट मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरे दुबई ट्रिप में और लाइफ में जितने भी पाकिस्तानी भाई बहन मिले, बहुत प्योर होते, बहुत वार्म होते, at least in my experience.
हम्म। नहीं, मेरा भी एक्सपीरियंस है, मैं यूएस में रहा हूँ, वहाँ पे भी मुझे बहुत पाकिस्तानी मिले, never any bad experience.
Hmm hmm
As individuals हम एक ही लोग हैं, हमारा डीएनए एक ही है, बस कुछ चीज़ें अलग है।
hmm hmm hmm.